नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। विश्व मानचित्र पर एक घटना किस तरह से पूरे इलाके की राजनीति को परिवर्तित करती है, इस पर हम आज आपके साथ चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम चलेंगे फ़िलिस्तीन और इज़राइल की तरफ़। आप देखिए यह नक्शा यह नक्शा जहाँ पर यह है फ़िलिस्तीन और यह है इज़राइल। हम सबने देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से रमज़ान के समय बर्बर हमला किया गया इज़राइल द्वारा फ़िलिस्तीन पर। फ़िलिस्तीन की इस मस्जिद, अल-अक्सा मस्जिद को निशाने पे लिया गया, बड़े पैमाने पर हताहत हुए। वजह क्या है और इसका क्या कनेक्शन है इज़राइल में जो राजनीति चल रही है, नेतन्याहू की राजनीति में जिस तरह से खलबली है, उसे निपटाने के लिए, उससे पार पाने के लिए क्या फ़िलिस्तीन को एक मुद्दा बना रहे हैं नेतन्याहू, इस पर हम चर्चा करेंगे। और दूसरी खबर जो बहुत अहम है, जिस पर चर्चा बहुत कम है, वह आई है Yemen से। Yemen और सऊदी अरब के बीच ओमान में समझौता हो रहा है, शांति समझौता, और यह हो रहा है ईरान और सऊदी अरब के बीच जो समझौता हुआ था उसके बाद। यानी इस पूरे इलाके में जहाँ बड़े पैमाने पर हिंसा है, वहाँ पर शांति की शुरुआत हो रही है। इसका क्या कनेक्शन है, क्या रिश्ता है इज़राइल और अमेरिका के साथ? क्योंकि ये जानना बहुत जरूरी है, यह पूरा इलाका अमेरिका की राजनीति का केंद्र रहा है, तेल का इलाका है। आखिर यहाँ जो शांति चलेगी उससे अमेरिका के वर्चस्व को क्या चुनौती मिलेगी? इन तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे Prabir Purkayastha के साथ। प्रबीर, आज हम बात करेंगे फ़िलिस्तीन की। हमने देखा है कि पिछले तीन चार सालों से जब भी रमज़ान का पूरा महीना चल रहा होता है, उस समय इज़राइल हमला करता है और इस बार भी उसने ऐसा ही किया है। हमारे दर्शक देख सकते हैं, हम दिखा रहे हैं बहुत ध्यान से कि इज़राइल कहाँ है और फ़िलिस्तीन कहाँ है और जो हमला चल रहा है वह दरअसल कैसे हमला हुआ है, क्यों बार-बार सिर्फ रमज़ान के मौके पर हमला हुआ है। इस बार अल-अक्सा मस्जिद पर हमला हुआ और उस समय हमला हुआ जिस समय लोग वहां पर नमाज पढ़ रहे थे।
देखिए, ये दो कारण है इसका। एक तो कारण ये है कि जूइश जो पासओवर फेस्टिवल कहते हैं और रमज़ान जो ईद का जो ये महीना है और ख़ास तौर से ईद का जो दिन है, दोनों क्योंकि लूनर कैलेंडर्स फॉलो करते हैं, दोनों करीब एक वक्त एक ही वक्त पे होता है।
तो जब काफ़ी आसपास जब होता है तो दोनों की टेंशन इसमें रहती है कि दोनों के लिए इस इलाका, जो जेरूसलम का इस इलाका है, इसका एक उन दोनों के लिए अहमियत है।
जी।
क्यों अहमियत है उसे बाद में आ रहा हूँ। तो पहले तो हम जो आपकी इस मैप को है जहाँ पर लड़ाई हर साल आप कह रहे होती है, क्यों होती है और क्यों अटैक्स होते हैं अल अक्सा मॉस्क कॉम्प्लेक्स पे, तो इसको अगर आप देखें, पहले देख लीजिए जेरूसलम की जो पुरानी शहर है, दो स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है।
जी। जी। जी।
ये पॉपुलेशन जो आज की जेरूसलम है इसका बहुत एक छोटा हिस्सा है, ठीक है, जो यहाँ जो पुरानी जेरूसलम जिसको कहते हैं, जो कि सौ साल डेढ़ सौ साल पहले भी मौजूद थी।
जो यहाँ रहता है।
उसमें उसे देखेंगे इसमें Muslim quarters, Christian quarters, Jewish quarters है, Armenian quarters है, क्योंकि आर्मीनियन काफ़ी ट्रेडिंग जो थे उनके हाथ में थी, तो उनके लिए अलग जगह भी थी।
Armenian quarters,
तो ये और इसके बीच में ये जो अल अक्सा कॉम्पाउंड है, जहाँ पर मस्जिद है और डोम ऑफ रॉक जिसको कहते हैं, जहाँ से कहते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद यहाँ से चल चले थे,
मस्जिद है। हम्म। जी।
ऊपर पहुँच गए थे।
हम्म।
तो ये जो है इनके लिए एक बहुत अहमियत रखती है।
बहुत होली, बहुत ही पवित्र जगह है ये।
तीसरी पवित्र स्थान है इस्लाम की, मक्का मदीना के बाद तीसरी स्थान इसीलिए ये है।
जी।
इसीलिए हरम अल शरीफ जो है का कहते हैं, ये आपका डोम ऑफ रॉक जो कहते हैं और अल अक्सा मॉस्क ये है।
जी।
तो इस पे अगर देखें तो इस कॉम्प्लेक्स के अंदर एक वेस्टर्न वॉल जो है, ये जूइश कहते हैं कि हमारी पहला जो टेंपल था जो सोलोमन ने बनाया था, राजा सोलोमन ने बनाया था, तो उसके बनाई हुई फर्स्ट टेंपल है जो बाद में गिरा दिया गया था।
जी।
तो गिराया था, मुसलमान उस वक्त नहीं थे, अब जानते ही हैं, वो तो ईसा पूर्व की बात है, बात है।
जी। ईसा पूर्व की घटना है ये।
तो उसने गिराया था बेबीलोन के कोई राजा ने। इसके बाद दूसरी टेंपल वहाँ बनी, दूसरी टेंपल को गिराया था ईसा ईसा के सत्तर साल बाद जो है उस टेंपल को गिराया था, वो भी रोमन्स ने गिराया था, मुसलमान वहाँ तब भी नहीं थे। पर ये गिराने के साथ साथ इनको ये कहना है कि हमारे मुताबिक एक तीसरी यहाँ मंदिर बनेगी और मंदिर वही बनेगी जो इस वक्त अल अक्सा कॉम्प्लेक्स है।
मतलब आपको सुनते आपके आपको सुनते हुए लग रहा था कि जैसे भारत की बात हो रही है, जब बाबरी मस्जिद ध्वंस के समय बात हो रही थी कि मंदिर वहीं बनेगा, तो उसी तरह से इज़राइल इस बात पे आमादा है कि मंदिर यहीं बनाएँगे जहाँ वेस्ट वॉल है।
इज़राइल इज़राइल आमादा है, मैं इसको इस तरह से नहीं पेश करूंगा। इज़राइल के ऐसे शक्तियां हैं जो चाहते हैं इसको गिरा के एक भव्य मंदिर बनाया जाए, जो अभी भी इज़राइल के बहुत बड़ा सेक्शंस इसके पक्ष में नहीं है। पर जो सेक्शन इसको गिरा के इस पर अटैक करना चाहता है, वो जिसमें एक एक, एक शख्स यहाँ आके गोली चलाई थी और काफ़ी लोग उसमें मरे थे।
जी।
तो इस तरह के घटनाओं के लिए वहाँ पर अति राइट विंग जो फोर्सेस है वहाँ पर सक्रिय है। हर साल जब रमज़ान ईद के वक्त आता है, पासओवर के नाम पे यहाँ आते हैं, इसके अंदर घुसना चाहते हैं और ऐसे काम करना चाहते हैं जो कि मुसलमान धर्मीय हिसाब से जो है नापाक है। तो ये जो अटैक्स है, अब इसको प्रोटेक्ट करने के लिए तब लोगों को कहा गया कि अंदर रहे आप, और उस पर इजरायली जो सिक्योरिटी फोर्सेस है और ये दूसरे लोग मिल के इस पर लगातार जो आप अटैक की बात कर रहे हैं किया।
जी, तो इस बार भी ऐसा ही हुआ, इस बार भी बड़ा हमला हुआ,
और यहाँ पर तस्वीरें हैं कि जो शांतिपूर्ण ढंग से दुकान चला रहा है अंदर, उसको ऊपर अटैक हुआ, उसको कैसे पीटा गया, और लगातार इस तरह के अटैक्स चलते चलते गए। हर साल जो होता है रमज़ान के महीने में जो होता है, रमज़ान के महीने में जो लड़ाई होती है, तो जूइश फेथ के जो अति कहेंगे राइट विंग लोग हैं, वो इसको घुस के इसमें कुछ ऐसा काम करना चाहते हैं जो कि नापाक माना जाएगा। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कॉल थी कि इसमें आप इस मॉस्क के अंदर, अल अक्सा मॉस्क के अंदर रहिए ताकि इस कॉम्प्लेक्स को कब्जा ना कर सके।
वो कब्जा ना कर सके।
तो तब इजरायली सिक्योरिटी फोर्सेस और इस तरह के लोग जो उनके साथ आए, उन्होंने घुस के अटैक किया, जिसकी दृश्य आपने देखा होगा।
जी जी, तो एक चीज हमें और दिखाई दे रही है प्रबीर कि ये जो सारे हमने पॉइंट्स बनाए हैं, यहाँ पर हमले हुए हैं, तेज हमले हुए हैं और इज़राइल ने लगातार निशाना बनाया है। ये जो खास तौर से हमने देखा गाजा पट्टी, फ़िलिस्तीन में, यहाँ तक कि सीरिया और लेबनान पे भी, इसका क्या कनेक्शन है, क्या संबंध है? क्योंकि हमने पिछले एपिसोड में भी चर्चा की थी कि इज़राइल में खुद बहुत बड़े पैमाने पर घमासान है, तो क्या इसका कोई रिश्ता आपको उससे दिखाई देता है?
देखिए, जब भी कोई बाहर की संकट आता है तो देश के अंदर एक यूनिटी बनने की संभावना होती है। तो बाहरी शत्रु के नाम पे देश के अंदर की दरार को कम किया जा सकता है। ये तो एक बहुत जानी पहचानी रास्ता है जो लोग चलाते हैं सरकार, उनको ये मालूम है। तो यहाँ पर संकट जो है वो क्राइसिस इजराइल के लिए थी कि वहाँ के लोग ये नहीं चाहते कि उनकी कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट की जो पावर्स है उसको ख़त्म करके सब कुछ जो रूलिंग पार्टी पार्लियामेंट के पास चले जाए, ताकि नेतन्याहू की जैसे कन्विक्शन है, इसके साथ साथ वो जो चाहते हैं कि फ़िलिस्तीनी लोगों की के पास ज़मीन ना हो, फ़िलिस्तीनी लोगों का वोट देने की क्षमता ना हो, उनको डिसनफ्रेंचाइज करे और सिटीजनशिप से भी बाहर कर दे।
पार्लियामेंट के पास चला जाए।
इस तरह की जो कोशिशें हैं अति राइट विंग फोर्सेस के, अति दक्षिणपंथी की जो फोर्सेस है जो इसराइल में है, तो वो बहुत कम संख्या में है, बड़े संख्या में नहीं है।
अति दक्षिणपंथी जो ताकतें। लेकिन इस बार सत्ता में है, बेन गवीर सत्ता में है।
बेन गवीर सत्ता में इसीलिए है कि आठ दस, उनको शायद बारह या चौदह सीट मिली है तीन राइट विंग पार्टीज को, उसके सहारे ये नेतन्याहू अपनी सरकार चला रहे।
नेतन्याहू अपनी सरकार चला रहे
अगर वो सरकार वो उसमें से एक भी पार्टी उससे विड्रॉ हो जाए तो सरकार इनकी गिर जाएगी। तो ये इसीलिए उनको एक कंट्रोल मिला हुआ है और नेतन्याहू की स्वार्थ उसमें मिला हुआ है कि कोर्ट के कन्विक्शन इनकी हो चुकी है, अगर प्राइम मिनिस्टर नहीं होंगे तो जेल में होंगे, तो कानून ही अगर बदल देते हैं कि कोर्ट का अख्तियार नहीं रहेगा, अगर पार्लियामेंट में कुछ पास कर लिया तो वो भी खुद बच जाएँगे। तो इसीलिए दोनों का स्वार्थ मिला हुआ है इस बात पे, और इसीलिए पहली बार ये स्थिति में है कि भविष्य में पैलेस्टीनियंस के क्या होगा, ये अति राइट विंग फोर्स के पास गया है।
हम्म।
और ये अभी घोषित भी किया गया है कि बेन गवीर के पास एक नेशनल गार्ड होगा, नेशनल गार्ड होगा जो कि बेन गवीर चलाएगा।
नेशनल गार्ड नेशनल गार्ड होगा। हम्म।
इसका मतलब जो स्टॉर्म ट्रूपर्स होंगे राइट विंग की, वो इस वक्त इंटरनल उसका पूरा उसके वो
और नेशनल गार्ड का मुखिया उस व्यक्ति को बना रहे हैं जो इस बारे में कुख्यात है, जिसे निकाला गया था इजरायली सेना से कि आप फिलिस्तीनियों को मारिए, मुस्कुराइए और मारिए।
हाँ किल एंड स्माइल वाले को उन्होंने नेशनल गार्ड की मुखिया बनाया है।
किल एंड स्माइल।
पर इसके साथ साथ ये अगर होगा तो जैसे स्टॉर्म ट्रूपर्स कहते थे हिटलर के टाइम पे, स्टॉर्म ट्रूपर्स तैयार किया जाएगा, जा रहा है, जो कि सिर्फ बेन गवीर के हाथ में होगा। और इसका फिलिस्तीनियों पे क्या असर होगा तो एक बात है ही, इसके साथ साथ इसका पूरा इलाके पे क्या असर पड़ेगा वो आप देख रहे हैं कि चाहे वो लेबनान हो, चाहे सीरिया हो, यहाँ डमास्कस पर अटैक हो रहा है, यहाँ पर जोलान हाइट्स है जो कि सीरिया का अंश है, लेबनान में शीबा फार्म्स है जो कि लेबनान का अंश है, उस तो ये सिर्फ इन इलाकों में साथ साथ पूरे साउथ West Asia की जो समझ है कि ये अगर अटैक्स इस तरह के होंगे फिलिस्तीनियों पे, तब इसराइल का जो वापस ही आने वापस आने की कोशिश है West Asia में एब्राहम रिकॉर्ड के नाम पे, पर इसके साथ साथ और भी है कि जो बहुत पहले से चली आ रही है, अरब देशों और इसराइल के बीच में जो तनाव था, उनको लगा था कि एब्राहम अकॉर्ड जिसमें इसराइल के साथ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की, इसके बाद आपकी ओमान की, और भी देश है अफ्रीका, इजिप्ट तो पहले से ही है, उसका तो बहुत पहले से एक अकॉर्ड हो चुका है इसराइल के साथ, इसके साथ साथ अफ्रीका के कुछ कुछ देश भी शामिल थे।
यहाँ यहाँ पर इजिप्ट भी था। हम्म। जी।
तो उसको लग रहा था आइसोलेशन के टूट आइसोलेशन से टूट के इसराइल इस इलाके के राजनीति में ज़्यादा प्रवेश कर पाएगा और सऊदी अरेबिया उनका क्या कहते हैं, एक बहुत बड़ा टारगेट था। सऊदी अरेबिया को अगर अरब, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ लेके इस अब्राहम अकॉर्ड्स में ला सकते हैं तो ईरान को आइसोलेट कर पाएँगे।
हाँ, निशाना ईरान था,
ईरान था। देखिए, इराक तो खैर उसको ध्वंस कर कर ही चुके हैं।
पहले ही वो ध्वस्त कर चुके हैं
सीरिया में अभी भी तीस परसेंट ज़मीन अभी भी सीरिया की अमेरिका के कब्जे में है, युद्ध चल रहा है।
और युद्ध लगातार चल रहा है,
तो ईरान को एकदम कोने में कर सकते हैं अगर अब्राहम अकॉर्ड बचता है। और मत भूलिएगा, अमेरिका का सबसे बड़ा जो एक्सपोर्ट है वो आर्म्स है और वो सऊद हथियार है, वो Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar है यहाँ पे, आपका कुवैत है यहाँ पे, ये जो है बहुत बड़ा इनका ख़रीदार है।
हथियार है कुवैत,
तो वो आर्म्स बेचना अगर कम हो जाए तो मान लीजिए कि अमेरिका की अर्थनीति पे उसका असर पड़ेगा। और इसीलिए ईरान और सऊदी के बीच में ये जो समझौता हुआ है, और चीन में बैठ के, चीन के धरती पे तो अलग बात है, ये जो समझौता हुआ उससे बहुत बड़ा दरवाज़ा खुल गया है।
चीन की धरती पर।
और जो लड़ाई इस इलाके में है, ख़ासतौर से Yemen में, तो उन उन चीज़ों की क्या कहेंगे, एक निष्कर्ष पे पहुंचना, शांति की ओर पहुंचना, समझौते पे पहुंचना, इसकी संभावना बनी है। और वो जो है लगता है अमेरिका उसमें परेशान।
बहुत परेशान, क्योंकि जब आप बात कर रहे हैं तो हमें ये भी याद रखना चाहिए और दर्शकों को भी बताना जरूरी है कि इन दोनों देशों के बीच, सऊदी अरब और यमन के बीच, ओमान में समझौते की बातचीत चल रही है, जहां पे बहुत लंबे समय से संघर्ष है। सीरिया से भी बातचीत चल रही है। तो यानी ये जो पूरा का पूरा इलाका अभी तक युद्ध में था, जहां आपस में बातचीत नहीं थी, जैसे हमने देखा सऊदी अरब और ईरान में दूतावास खुल गए, कम से कम एक डायलॉग शुरू हुआ। ये भी मुझे लगता है कि बहुत अहम बैठक है जो चल रही है इन दोनों के बीच ओमान में।
इस पे कोई दो राय नहीं कि Yemen, हमने पहले भी जिक्र की थी, जब सऊदी और ईरान के बीच में समझौता हुआ कि हम दूतावास खोलेंगे, बातचीत शुरू करेंगे, तो इसका असर Yemen पे ज़रूर पड़ेगा कि Yemen में सऊदी अरेबिया के फोर्सेस Yemen के हूतीस के साथ उनको जंग में लगे हुए हैं और Yemen का कब्जा सऊदी अरेबिया करना चाहते थे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ मिलके। दोनों उन्होंने ट्रूप्स भेजा वहाँ पर हूतीस को आ, सोचा कि ये तो आराम से कब्जा कर लेंगे, हमारे पास इतना हथियार है, हूती में हूतीस के पास है क्या।
इनको कब्जा कर लेंगे, हाँ।
पर हूतीस ने यह दिखा दिया कि अमेरिका के जो अस्त्र दे दिया है इन, इन्होंने, तो सऊदी अरेबिया की जो कहा था कि रिफाइनरीज, एयरपोर्ट्स वगैरह को वो उस पर कोई आंच नहीं आएगा, तो हूतीस ने दिखा दिया उनकी ऊपर वार करके कि यहाँ पर उनकी अस्त्र कामयाब हुए, रिफाइनरीज को काफ़ी नुकसान पहुँचाया।
निश, निशाने पे लिया उन्होंने।
उन्होंने उनकी एयरपोर्ट्स पे उन्होंने बमबारी की। तो ये देखते हुए सऊदी अरेबिया को समझ में आएगा पेट्रियट बैटरी से ये काबू में नहीं आएँगे। जो आजकल के ड्रोन्स हैं वो बड़े सस्ते में पर इफ़ेक्टिव होते हमला कर रहे हैं।
हमला कर रहे हैं हाँ हमला कर रहे हैं। हम्म।
तो उसीलिए उनको चाहिए कि उनकी अगर जो तो चाहते हैं कि अर्थनीतिक व्यवस्था बदले, सिर्फ़ तेल पे निर्भर ना करे तो उनको पूंजी चाहिए। पूंजी तो उनके पास है, पर टेक्नोलॉजी चाहिए, सहायता चाहिए और जंग बंद होनी चाहिए। तो इसीलिए हमारी आशा थी कि सऊदी अरेबिया Yemen जो है शांति की ओर बढ़ेंगे। वो सचमुच आपने जो कहा, ओमान में इस वक्त बातचीत चल रही है। ओमान की एक बहुत बड़ी अहम भूमिका रही है सऊदी अरेबिया ईरान के समझौते में भी।
अच्छा वहाँ पे भी वो कैटलिस्ट था।
वहाँ भी कैटलिस्ट थे और उसके साथ इराक में भी बातचीत चल रही थी सऊदी अरेबिया ईरान को कैसे एक करा किया जाए। और सुलेमानी, जनरल सुलेमानी की जो हत्या हुई थी वो उस वक्त इराक जा रहे थे इसी बातचीत के लिए। तो ये दो तीन साल से बातचीत चल रही है, तब जाके ये बैठक चीन में हुई है।
हम्म।
तो
एक आखिरी सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगी कि क्या ये जो बैठक चल रही है दोनों के बीच शांति की, इससे परेशान होकर ही अमेरिका ने अपनी सबमरीन भेजी है यहाँ?
इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो दिखाना चाहता है कि हम अभी भी हैं, हम गए नहीं हैं, हम अभी भी हैं। तो इसीलिए उन्होंने अपना सबमरीन, न्यूक्लियर सबमरीन भेजा, जो जिस पे घोषित नहीं होता है उस पे न्यूक्लियर वेपन्स होता नहीं होता है, पर हकीकत तो है उस पे न्यूक्लियर वेपन्स भी होंगे, जिसके ज़रिए वो ईरान पे वार कर सकते हैं, तो किसी देश पे कर सकते हैं, उनका टारगेट ईरान रहा है। पर ये तो आज के तारीख पे लगता नहीं कि अमेरिका इसको कर पाएगा, कि अगर ये करता है तो उसका परिणाम बहुत भयानक होगा और दुनिया के लिए कि अगर उस पर न्यूक्लियर अटैक ईरान पे होता है। और वैसे अगर अटैक करेंगे तो इस इलाके में इतने बेसेस है अमेरिका के, तो वो बेसेस एयरक्राफ्ट कैरियर्स है जो कि इंडियन ओशन में है, तो उन पर अगर ईरान वार करेगा मिसाइल से तो अमेरिका के लिए काफ़ी नुकसान होगा। तो वो देखते हुए मत भूलिएगा, यहाँ पर बहुत सारे बेसेस अमेरिका की है इन जगहों, इन इलाके में, कतार कतर में है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में है, सऊदी में भी है।
इन इलाके में।
तो इन जगहों पे अगर अटैक हो और ख़ास तौर से इसराइल में भी हमला होने की संभावना है, तो इस इलाका पूरा ध्वंस की ओर जाएगा।
जी।
और दुनिया के लिए तेल, सबसे ज़्यादा तेल यहाँ से एक्सपोर्ट होता है, दुनिया के लिए एक भयानक परिस्थिति पैदा होगी। पर मुझे नहीं लगता इसीलिए ये धमकी के अलावा कुछ है।
ये सबमरीन जो गई है यहाँ पर।
आपको याद होगा जब हमारी बांग्लादेश वॉर जिसे कहते हैं जब हो रही थी पाकिस्तान और भारतवर्ष के बीच में, तो सेवेंथ फ्लीट भी आया था ना उस वक्त।
हम्म हम्म हम्म।
तो अमेरिका का हमेशा तलवार घुमाने की कोशिश है, पर उससे चीज़ें बदलती नहीं।
हम्म। लेकिन फिलहाल तो इस इलाके में शांति के आसार दिखाई दे रहे हैं,
बड़े बड़े पैमाने पे, सिर्फ छोटी बात नहीं है। जैसे आपने सीरिया की जिक्र की, सीरिया को अरब लीग में शामिल करने की बात हो रही है और सऊदी अरेबिया सीरिया के बीच में संबंध ठीक करने की बात हो रही हो रही है। इसके साथ आपको याद होगा सीरिया में United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar सब मिलके इस्लामी ताकतों को वहाँ समर्थन किया था कि सर सीरिया की सेक्युलर सरकार को गिराने के लिए वो चीज़ें हल होगी।
गिराया जा सके।
तो पूरे इलाके में सबसे बड़ा खतरा अमेरिका के लिए ये है कि यहाँ शांति शायद फैल जाएगी।
हम्म। उसके हथियारों का क्या होगा?
उसके हथियारों का क्या होगा, और शांति अगर फैल जाएगी तो वहाँ पर सब जगह पे जो अपना वो घुसने की कोशिश करते हैं, बीच बचाव लड़ा के बीच बचाव करने की कोशिश करते हैं, उसका क्या होगा। तो इस इलाके का राजनीति बदल रहा है और बड़े तेज़ी से बदल बदल रहा है। इस पर टर्की, रशिया, चीन सबकी एक भूमिका होगी, क्योंकि सेंट्रल एशिया, West Asia लगवा इलाका है, तो इसीलिए पड़ोसी इलाका है, तो इसीलिए यहाँ पर यहाँ की राजनीति बड़ी तेज़ी से बदल रही है।
जी, पड़ोसी इलाका।
और एक क्या कहेंगे यूरेशियन लैंड मास जो है उसमें अलग किस्म की राजनीति और अर्थनीतिक व्यवस्था,
तो विश्व विश्व हम ये कह सकते हैं कि विश्व राजनीति के लिए, कूटनीति के लिए शुभ संकेत है।
कूटनीति, राजनीति और अर्थनीति, इकोनॉमी को मत भूलिएगा, आधार इकोनॉमिक है, जिसके वजह से लोग एक क्या कहेंगे शांति चाहते हैं।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति, राजनीति और अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, इन तीनों के बीच जो गहरा रिश्ता है वह युद्ध और शांति का है। और कुछ ताकतें जो युद्ध और हथियारों पर चलती हैं, जिसका सिरमौर है अमेरिका, वह दुनिया में शांति होता देखकर बहुत परेशान होता है और इसलिए लगातार तनाव और बमबारी का दौर चलता रहता है। इस पर बहुत जरूरी है पैनी निगाह बनाए रखना और आप सबका हमारे साथ जुड़ना। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।